मोहन सोचना मत, मैं नहीं सोचूंगा।
क्या Hrithik Roshan है बॉलीवुड के साइलेंट एक्शन किंग? क्या ऋतिक की एक्शन फिल्में ही उन्हें बॉलीवुड के अन्य सुपरस्टार से बनाती है अलग? ऋतिक की अपकमिंग फिल्म क्या असल में किसी सुपरहिट फिल्म की सीक्वल है? आज इन्हीं सारे सवालों के जवाब को लेकर हम हाजिर हैं इस वीडियो में। तो स्वागत है आपका अपने YouTube channel Bollygrad Studioz में, जहां रोज आपको मिलता है नई और लेटेस्ट फिल्मों से जुड़े फैक्ट्स का डोज। आज हम बात कर रहे हैं Hrithik Roshan की one of the most awaited film Fighter के बारे में। हाल ही में बॉलीवुड में टाइगर श्रॉफ अपने एक्शन और स्टंट्स के लिए काफी फेमस रहे हैं। कुछ लोग तो उन्हें बॉलीवुड का एक्शन किंग भी कहने लगे हैं। अब ये बात तो माननी पड़ेगी कि टाइगर की एक्शन फिल्में लाजवाब तो होती हैं, पर एक और एक्टर भी है जिनकी फिल्में टाइगर की एक्शन फिल्मों को भी टक्कर देती है। जी हाँ, वो एक्टर हैं Hrithik Roshan. Hrithik Roshan की एक्शन फिल्मों की लिस्ट काफी लंबी है। पुरानी फिल्मों को जाने देते हैं, आप लेटेस्ट फिल्मों की ही बात कर लीजिए। बैंग बैंग फिल्म तो याद ही होगी आपको। जी हाँ, इस फिल्म के स्टंट से लेकर गाने इतने ज्यादा हिट हुए थे कि आज भी आधे इंडियंस की caller tune Bang Bang film का टाइटल सॉन्ग है। बैंग बैंग फिल्म में ऋतिक जिस अंदाज में दिखे थे उससे और ज्यादा बेटर दिखे वो टाइगर श्रॉफ के साथ 2019 में रिलीज हुई ब्लॉकबस्टर फिल्म वॉर में। हम भी टाइगर श्रॉफ को तो एक्शन किंग कह देते हैं, पर इस फिल्म को देखकर आप ये बात तो मान ही लेंगे कि ऋतिक भी टाइगर से कुछ कम नहीं है। ऋतिक की एक्शन सीक्वेंस हो या टाइगर के, ये कहना काफी मुश्किल है कि इनमें से कौन बेटर है। इस बात से ही आप जान सकते हैं कि हम ऋतिक को कम समझने की गलती नहीं कर सकते। इसलिए बिल्कुल ही आप मान सकते हैं कि ऋतिक बॉलीवुड के साइलेंट एक्शन किंग है। फाइटर फिल्म से जुड़ी एक और बात भी सामने आ रही है कि फाइटर war 2 की सीक्वल भी हो सकती है, पर हम आपको ये क्लियर कर देना चाहते हैं कि वॉर और फाइटर फिल्म का कोई भी कनेक्शन नहीं है। फाइटर एक पूरे ही अलग प्लॉट पर बेस्ड है। war 2 की बात करें तो सिद्धार्थ आनंद फाइटर को डायरेक्ट करने के बाद war 2 पे जल्द ही काम शुरू करेंगे। अब फाइटर की शूटिंग फिर एक बार जून में शुरू होने वाली है और उम्मीद ये है कि 2022 में अपने तय रिलीज डेट पर यह फिल्म रिलीज हो ही जाएगी। अब भले ही फाइटर फिल्म 2022 में रिलीज हो रही है, इससे रिलेटेड फैक्ट्स रेगुलरली सामने भी आते रहेंगे। तो अगर आप भी इन फैक्ट्स और अपडेट्स को मिस नहीं करना चाहते हैं तो अभी के अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारे और आपके YouTube channel Bollygrad Studioz को, और हम फिर हाजिर होंगे एक और फिल्म से जुड़ी जानकारी को लेकर। तब तक के लिए दीजिए हमें।